रमज़ान ख़त्म हो गया है, ईद ख़त्म हो गई है और एक बार फिर से बाबर आजम की बेगम यानी कि Shoaib Jatt जो है जग गई है, जग गई है नहीं गया है, जग गई गई है चलेगा, क्योंकि बाबर आजम की बेगम मैं, मैंने बोला है। पूरे, पूरे रमज़ान के दौरान ये बंदा एक भी ट्वीट नहीं किया था। जिस दिन बाबर आजम ने सेंचुरी लगाई थी उस दिन पूरा का पूरा पाकिस्तान का जितना भी क्रिकेट जो जो मीडिया माफिया सारे के सारे चुप थे, उस दिन चुप थे, मतलब कोई जम के तारीफ भी नहीं कर रहा था। अब आप ये समझ सकते हैं कि पाकिस्तान में है, इंडिया में इतना नहीं है भाई, इंडिया में इतना, एक मैच हारा ठीक है, उस दिन क्रिटिसिज्म हो गई हो गई, लेकिन ऐसा नहीं होता कि हम लोग जो है मौके का इंतजार कर रहे होते हैं कि टीम इंडिया हारे तो हम लोग क्रिटिसिज्म करेंगे, ऐसा कुछ भी नहीं है। इतना ज़्यादा दिल पे लेने की जरूरत, दिल पे लेते हैं सिर्फ आईसीसी टूर्नामेंट में, ऐसे में तो हर कोई सीरीज हार जीत चलती रहती है। लेकिन पाकिस्तान आ, मुझे लगता है इकलौती ऐसी टीम है आ, जिनको विपक्षी टीम के अलावा अपने ही पत्रकारों से लड़ना पड़ता है, क्योंकि एक पूरा का पूरा कौम जो है ना वो एक एक एजेंडा माफिया जो लोग हैं ना वो टूट पड़ते हैं, उनसे भी डीलिंग करना पड़ता है और ये किसी भी खिलाड़ी के लिए, किसी कप्तान के लिए मेंटल टॉर्चर से कम नहीं होता है। बाबर आजम की बीबी यानी कि बेगम Shoaib Jatt जो है ये जग गई है और क्या बोले जा रही है आज तो जबरदस्त। बाबर आजम की कप्तानी के बारे में तो ये इतने ज्यादा मुरीद हैं कि जब भी ये आती हैं लगातार जो है ये जो है ये आलोचना करती ही करती हैं। लेकिन आज मोहम्मद रिजवान पे, मोहम्मद रिजवान को जम के सुनाया इन्होंने, क्या कुछ कहा है अब मैं दिखा दूं। बहुत ज्यादा ट्वीटें की हैं, इतना ज्यादा फ्रस्ट्रेशन है बेगम के भीतर में कि लगातार जो है एक घंटे के भीतर में दस पंद्रह ट्वीटें इन्होंने पेल दी हैं। पेल ये दी हैं कि मार्क चैपमैन 290 रन बनाए पांच मैचों में, 290 का उनका एवरेज था और सीरीज लेवल करके गए हैं वो। मोहम्मद रिजवान ने एक रन बनाए और बाबर आजम ने 130 रन बनाए। तो बाबर आजम की बेगम का ये कहना है कि हमारे जो खिलाड़ी है वो आईसीसी रैंकिंग की ज़्यादा फिक्र करते हैं और टॉप स्कोरर ज़रूर रहते हैं, लेकिन अपनी टीम की ज़रा से भी फिक्र नहीं करते हैं। इसके अलावा उन्होंने मोहम्मद रिजवान की आलोचना की है कि बासठ गेंदों का सामना किया, अंठानवे रन बनाए, सात चौके चार छक्के लगाए। मार्क चैपमैन ने संतावन गेंदों का सामना किया, 104 रन की पारी खेली, 11 चौके और चार छक्के लगाए। और ओपनर वर्सेस मिडिल ऑर्डर, यही Shoaib Jatt, अगर ये मोहम्मद रिजवान की गलती बिल्कुल भी नहीं, एक सौ तिरानवे रन आपने बना लिया थी, चार ओवर के भीतर में तीन बल्लेबाजों को आपने आउट कर दिया। उसके बाद मिडिल ओवर में अगर आपके गेंदबाज विकेट्स ही नहीं लेते हैं, उसके बाद फील्डिंग में इतना ज्यादा मिस्टेक्स करते हैं, जाहिर तौर पे रिजवान से कहीं ज्यादा गेंदबाजों पे तनकीद होनी चाहिए। सबसे ज्यादा आइडियली यही होनी चाहिए, आइडियली ये होनी चाहिए कि आपके जो शदाब खान है, आपके जो एहसानुल्लाह है, जिनको मौके दो मौके दो का लगातार रट लगाए हुए थे, उन्होंने क्या किया, हारिस रऊफ ने विकेट्स नहीं लिए और उसके बाद जो है शाहीन शाह अफरीदी लगातार लेंथ बॉल डाले जा रहे थे, स्लॉट में डाल रहे थे, मार खा रहे थे। लेकिन बाबर आजम की बेगम को तो सिर्फ और सिर्फ जो है आलोचना करनी है किसकी, तो मोहम्मद रिजवान की करनी है। ये चाह रहे हैं कि किसी तरीके से जो है रिजवान और बाबर की जोड़ी टूट जाए। बहरहाल ये चलता रहता है और इतना ज़्यादा घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है। बेगम साहिबा है, आज गुस्सा है और इनके गुस्से को जो है एहतराम करे, ठीक है, इज्जत दे। आ, होता है, ऐसा होता है। बीबी बहुत ज़्यादा डिमांड करती है, डिमांडिंग भी होती है। तो Shoaib Jatt का आज भौंकने का टाइम है, शैतान को भौंक लेने दीजिए। आगे ओडीआई सीरीज़ है और वहाँ पे जो है आपकी टीम अच्छा प्रदर्शन करे, इसकी आप लोग दुआ बिल्कुल कर सकते हैं। बहरहाल हार जीत चलता रहता है, दो दो से सीरीज़ लेवल हुआ है। अब न्यूजीलैंड की सी टीम के खिलाफ या जो भी बोले आप बी टीम के खिलाफ जो भी बोले उनके साथ मुकाबला है। पाँच मैचों की वनडे सीरीज है, रावलपिंडी में दो मुकाबला, तीन मुकाबला जो है कराची में है। बाबर आजम की बेगम के बारे में आपको क्या कुछ कहना है आप नीचे कमेंट बॉक्स में हमें जरूर बता सकते हैं। धन्यवाद। अगर आपको वीडियो पसंद आया मारो शेयर, मारो शेयर।